सो फाइनली एक और अपॉर्चुनिटी आपके लिए निकल कर आई है NIACL यानी New India Assurance Company Limited में, जो एक government of India undertaking company है, जहां पे टोटल 300 Assistant की recruitment हो रही है। ये recruitment का notification डेटेड है 29 जनवरी 2024 और सबसे पहले वैकेंसी देख लेते हैं स्टेट वाइज। यहाँ पे आप स्टेट वाइज वैकेंसी देख पा रहे होंगे, जो यहाँ पे सबसे ज़्यादा वैकेंसी जो आपको देखने को मिल रही है वो है महाराष्ट्र में, जहाँ पे उनका हेडक्वार्टर है। और महाराष्ट्र में आवेदन करने के लिए आपके पास रीजनल लैंग्वेज होनी चाहिए, मराठी का सपोर्ट। एससी यानी आपका रीजनल लैंग्वेज टेस्ट होगा, अगर आपको मराठी आती है तो वहाँ पे आप अच्छे से अप्लाई कर पाओगे। एससी कैटेगरी वैकेंसी वहाँ पे 21 है, एसटी के लिए 9 है, ओबीसी के लिए एक भी वैकेंसी नहीं है, ईडब्ल्यूएस यानी इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए 8 वैकेंसी है और अनरिजर्व के लिए कुल मिलाकर 43 वैकेंसी है। टोटल इन सब को जोड़ देंगे तो टोटल वैकेंसी उस स्टेट में कितनी आ जाएगी, 81 वैकेंसी हो जाएगी। यहाँ पे पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी वालों के लिए भी वैकेंसी बाइफर्केशन दिया गया है, तो आप वो भी देख सकते हो। सेकंड हाईएस्ट वैकेंसी आप देख पा रहे होंगे तमिलनाडु में आई है, वहाँ पे आपके लोकल लैंग्वेज होगी होनी चाहिए तमिल, और आप कैटेगरी वाइज भी वैकेंसी देख सकते हो। वीडियो पॉज करके अच्छे से आप अपने स्टेट में कौन सी वैकेंसी है, कितनी वैकेंसी है आप देख सकते हो। और यहाँ पे टोटल वैकेंसी बन जाती है 300। अब बात करते हैं आगे और इम्पोर्टेंट इवेंट्स यानी टेंटेटिव शेड्यूल्स के बारे में चर्चा कर लेते हैं। टेंटेटिव शेड्यूल्स में सबसे पहले आपका रजिस्ट्रेशन जो शुरू हो रहा है वो हो रहा है फर्स्ट फरवरी 2024 को, और रजिस्ट्रेशन एंड डेट है 15 फरवरी 2024, यानी आपको केवल 15 दिन ही दिए गए हैं रजिस्ट्रेशन के लिए। और प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन टेंटेटिवली डेट्स उनकी दी गई है, यानी इस डेट को ही प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन हो जाएगा, वो होगा सैटरडे यानी सेकेंड मार्च 2024 को। और टीयर 2 का जो मेन एग्जामिनेशन रहेगा वो उसकी डेट अभी तक इन्फॉर्म नहीं की गई है, वो बा-, बाद में बता दी जाएगी और कॉल लेटर एग्जाम के 7 दिन पहले ही अवेलेबल किया जाएगा। ठीक है, तो ये है इम्पोर्टेंट डेट्स के बारे में। अब बढ़ते आगे और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में जानते हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में सबसे पहला इंपॉर्टेंट जो चीज़ होती है वो होती है Age Limit का क्राइटेरिया। यहाँ पे मिनिमम एज आपका 21 साल होना चाहिए और मैक्सिमम एज आपका 30 इयर्स होना चाहिए, इसके बिटवीन होगा तो भी चलेगा। अब काफ़ी लोगों को कन्फ्यूजन रहता है कि सर मेरा डेट ऑफ बर्थ ये है, तो यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ का भी बाइफर्केशन मिल जाता है कि कैंडिडेट का जो बॉर्न हुआ होना चाहिए ना वो 2/1/1994 से पहले नहीं हुआ होना चाहिए, इस डेट पे हुआ होगा तो चलेगा, और 1/1/2023 के बाद नहीं होना चाहिए, उससे पहले हुआ होगा तो चलेगा। यानी इन दोनों डेट्स के बीच में और इन दोनों डेट्स पे अगर आपका बॉर्न हुआ है तो आप Age Limit क्राइटेरिया को फुलफिल करते हो। दूसरा होता है Age Relaxation. जो कैटेगरी वाले हैं, जो कम्युनिटी में बिलोंग करते हैं, उनको रिजर्वेशन मिलता है। तो यहाँ पे क्या होता है, Age Relaxation उनको मिलता है, यानी S C S T community वालों को 5 साल का Age Relaxation मिलता है। यानी अपर Age Limit उनके लिए 30 की जगह बन जाएगी 30 प्लस 5, यानी 35 ईयर्स तक वो लोग आवेदन कर सकते हैं। उसी प्रकार से जो ओबीसी में नॉन क्रीमी लेयर वाले हैं उनके लिए पाँच तीन साल का, यानी वो 33 इयर्स तक आवेदन कर सकते हैं। उसी प्रकार से पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी, और आप यहाँ पे देख सकते हो कि किन के लिए कितने साल का Age Relaxation दिया गया है। सो, ये समझ में आ गया हो तो हम बात कर लेते हैं दूसरे एसेंशियल क्राइटेरिया की, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, और वो है Educational Qualification क्राइटेरिया। वो चाहिए 1 जनवरी 2024 के according. A candidate must possess minimum qualification in of graduation in any discipline from a recognized university or any equivalent recognized as such by the central government. यानी आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए, कोई भी डिसिप्लिन से होगा तो चलेगा, उससे फर्क नहीं पड़ता, बट आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए। फिर क्या लिखा है, the candidate should have passed in English as one of the subject at SSC, HSC, intermediate, graduation level. मतलब कैंडिडेट ने as a English as a subject pass किया हुआ होना चाहिए एसएससी में या फिर एचएससी में या फिर इंटरमीडिएट में या फिर ग्रेजुएशन लेवल में, तीनों में से कहीं पे भी। और candidate should possess certificate in a proof of passing qualifying examination as on first first two thousand twenty four. यानी आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए ग्रेजुएशन का। मतलब जो लोग पूछते हैं ना कि सर मैं फाइनल ईयर में हूँ, फाइनल एग्जाम में हूँ, तो क्या मैं आवेदन कर सकता हूँ, तो जी नहीं। अगर आपका रिजल्ट 1 जनवरी 2024 या उससे पहले डिक्लेयर हो चुका है तो आप आवेदन कर सकते हो, अदरवाइज नहीं। दूसरी ये भी पैराग्राफ लिखा गया है, knowledge of reading, writing, speaking of regional language of the state और union territories against the vacancy of which the candidate wise wishes to apply is essential. यानी आप जिस स्टेट के लिए आवेदन कर रहे हो उस स्टेट की जो रीजनल लैंग्वेज मेंशन है उसमें आपको पढ़ना आना चाहिए, बोलना आना चाहिए और लिखना भी आना चाहिए। लैंग्वेज टेस्ट लिया जाएगा, ठीक है। तो यही एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है अगर आपको इस पोस्ट के लिए आवेदन करना है तो। अब बढ़ते हैं आगे और जानते हैं और कुछ इंपॉर्टेंट बातें, जैसे कि सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में। सिलेक्शन प्रोसीजर दो फेज में हो रहा है। फेज वन हो रहा है प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन, फेज टू हो रहा है मेन एग्जामिनेशन, ठीक है। और फेज थ्री नहीं है, यानी यहाँ पे इंटरव्यू नहीं होता, क्योंकि यहाँ पे क्लास थ्री की एग्जामिनेशन है, तो आपका चयन जो होता है वो मेन एग्जामिनेशन के स्कोर के बेस्ड ऑन ही हो जाता है।
प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन ऑब्जेक्टिव टेस्ट रहेगा और यहाँ पे इंग्लिश, रीजनिंग और न्यूमेरिकल एबिलिटी यानी इसको मैथ्स बोलते हैं। इंग्लिश के 30 क्वेश्चन 30 मार्क्स, रीजनिंग के 35 क्वेश्चन 35 मार्क्स और न्यूमेरिकल एबिलिटी के 35 क्वेश्चन 35 मार्क्स। टोटल 100 क्वेश्चन बनेंगे, 100 मार्क्स बनेंगे और सेक्शन वाइज केवल आपको 20 मिनट मिलेगा, यानी यहाँ पे सेक्शनल टाइमिंग है, मतलब पर्टिकुलर 20 मिनट में आपको इंग्लिश खत्म करना रहेगा, उसके नेक्स्ट 20 मिनट में आपको रीजनिंग खत्म करना रहेगा और नेक्स्ट 20 मिनट में आपको मैथ्स खत्म करना रहेगा। आप सेक्शन को इंटरचेंज नहीं कर सकते और एक बार उस सेक्शन का टाइम खत्म हो गया तो सेक्शन सबमिट हो जाएगा। क्वेश्चन का जो मोड देखने को मिलेगा वो इंग्लिश और हिंदी में देखने को मिलेगा, इंग्लिश सब्जेक्ट को छोड़ के, क्योंकि वहां पे हिंदी नहीं मिलेगा। तो कुल मिलाकर आपके लिए 60 मिनट दिए गए हैं, बट 60 मिनट अगेन वो सेक्शन वाइज 20 मिनट्स ईच है। Candidates uh, will have to qualify in each test by securing passing mark to be decided by the company. यानी आपको individual cut off, sectional cut off है, एज वेल एज आपका मेन कट ऑफ भी होगा जो आपको क्लियर करना रहेगा ताकि आप टीयर टू मेन एग्जामिनेशन में जा सके। ठीक है, अब बात करते हैं मेन एग्जामिनेशन। दूसरा एग्जाम भी आपका ऑब्जेक्टिव टेस्ट ही रहेगा, बट वहां पे टोटल सवाल बनेंगे 200 और टोटल मार्क्स बनेंगे 250। कैसे बनेंगे चलिए देखते हैं। इंग्लिश लैंग्वेज में 40 क्वेश्चन 50 मार्क बनेंगे, यानी कुछ क्वेश्चन 2 मार्क के या 1.5 मार्क के रहेंगे। रीजनिंग के 40 सवाल बट मार्क्स 50, मैं वैसे ही न्यूमेरिकल एबिलिटी यानी मैथ्स के 40 सवाल बट मार्क्स 50, कंप्यूटर नॉलेज के 40 सवाल बट मार्क्स 50 और जनरल अवेयरनेस के मार्क्स 40, सॉरी क्वेश्चन 40 बट मार्क्स 50। इस तरीके से आपके 200 क्वेश्चन के मार्क्स बन जाएंगे 250 और इंग्लिश सेक्शन को छोड़ के बाकी चारों सेक्शन आपको इंग्लिश एवं हिंदी लैंग्वेज में देखने को मिलेंगे। ठीक है, यहाँ पे सेक्शनल टाइमिंग नहीं है, ओवरऑल टाइम दिया है 2 घंटे का, यानी 2 घंटे आपको लगेंगे। आपको कोई भी सेक्शन कभी भी अटेम्प्ट कर सकते हो, बस विद इन 2 आवर्स आप सेक्शन में इंटरचेंज करके टोटल आपके अटेम्प्ट कर सकते हो। ठीक है, minimum total score decided by the company in the main examination. Candidate qualifying in online exam will be shortlisted call for regional language test. यानी इस एग्जाम के बाद जो शॉर्टलिस्ट किया जाएगा वो रीजनल लैंग्वेज टेस्ट देने जाएगा। No separate marks will be awarded for regional language test. तो रीजनल लैंग्वेज टेस्ट होगा उसके लिए कोई सेपरेट मार्क्स नहीं है, वो जस्ट क्वालिफाइंग इन नेचर है, मतलब आपको केवल उसको पास करना है। ठीक है, final selection will be based on basis of performance in the online main examination. जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बोल दिया गया था कि ये क्लास 3 के एग्जाम है, यहाँ पे इंटरव्यू नहीं होता, आपका चयन केवल मेन एग्जामिनेशन के बेस्ड ऑन ही हो जाएगा, subject to the qualifying in regional language test. ठीक है, और in case of equal marks okay हो तो बात की बात है। पेनल्टी लगेगी, जी हाँ, आपको प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन में, मेन एग्जामिनेशन में आगे यदि आप क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हो और वो रॉन्ग निकलता है तो उस पर्टिकुलर क्वेश्चन के वन फोर्थ मार्क्स आपके पेनल्टी के तौर पे डिडक्ट कर लिए जाएंगे, ठीक है, ओके। फिर भी कोई डाउट रह जाए आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो। आगे कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी दी है तो हम पढ़ लेते हैं। यहाँ पे क्या लिखा है, रीजनल लैंग्वेज टेस्ट के लिए candidate shortlisted in the main examination will subsequently be called for regional language test to be conducted by the company at the selected centre. The name and address of the centre and time. Okay, ठीक है, वो इंटीमेट कर दिया जाएगा और हमें देने जाना रहेगा और ज़्यादा कुछ नहीं है वहाँ पे। एग्जामिनेशन सेंटर की लिस्ट आपको दे दी जाएगी, ऐसा बोल दिया गया है, ये रही दे दी गई है प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन और मेन एग्जामिनेशन। ये आपका स्टेट का नाम, ये प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन के सेंटर और मेन एग्जामिनेशन के सेंटर, उस प्रकार से आप अपने स्टेट में फॉर्म फिल कर सकते हो। एप्लीकेशन फीस, जी हाँ, ये भी एक मुद्दा रहता है कि कितना रुपया देना है आवेदन करने के लिए। तो जो candidate S C, S T, P W D category को बिलोंग करते हैं उनको सौ रुपये प्लस इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी मतलब सौ रुपये देना है, और जो कैंडिडेट इसके अलावा के जो सारे कैंडिडेट हो गए उसको आठ सौ पचास रुपये देने हैं आवेदन करने के लिए। जी हाँ, और जो लोगों को याद नहीं रहता उनके लिए बता देता हूँ, जो हैंड रिटन डिक्लेरेशन अपलोड करनी है उसकी फॉर्मेट ये रही, यहाँ पे लिखा है, यहाँ ब्लैंक स्पेस पे आपका नाम लिखना है और सेम एज इट इज़ आपको एक पेपर पे लिख के अपलोड करना रहेगा। और जो थंब इंप्रेशन होता है वो अपने लेफ्ट हैंड के थंब का इंप्रेशन अपलोड करना, राइट हैंड के थंब का इंप्रेशन अपलोड गलती से भी मत करना। अप्लाई करने की लिंक आपको उसके ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगी या फिर मेरे Telegram चैनल और Instagram चैनल पे भी मिल जाएगी जब रजिस्ट्रेशन शुरू होगा तब। और रजिस्ट्रेशन शुरू हो रहा है एक फरवरी दो हज़ार चौबीस से, तो जो एक फरवरी होते ही मैं अपने Telegram पे उसका रजिस्ट्रेशन लिंक पोस्ट कर दूंगा। इतना सारा हो गया बट अभी तक मुद्दे की बात नहीं आई है। किसकी बात? सैलरी की बात। लो चलो सैलरी की बात आ गई है। स्केल ऑफ पे आपका शुरू होगा बाईस हज़ार चार सौ पाँच रुपये से और यहाँ पे जो भी नंबर ऑफ इंक्रीमेंट लिखे गए हैं टोटल बोला जाए तो अप्रोक्सीमेटली thirty seven thousand per month आपको मिलेगा इनिशियल स्टेज में मेट्रो सिटी के अकॉर्डिंग। अगर आप कोई मॉडरेट सिटी में या फिर माइनर मतलब नॉर्मल सिटी में हो तो शायद एक दो हज़ार का फ़र्क देखने को मिल सकता है, बट मोटा मोटा आपको thirty seven thousand gross salary मिलेगा। इसमें से जो डिडक्शन होता है वो कटता है, ठीक है। अदर बेनिफिट्स के अराउंड आपको मिलता है लमसम डोमिसिलरी मेडिकल बेनिफिट मिलता है, ग्रुप मेडिकल पॉलिसी मिलता है, हॉस्पिटलाइजेशन एक्सपेंसेस मिलता है, लीव ट्रैवल सब्सिडी मिलता है तो ये सब कुछ तो मिलता ही है। तो मेरे ख्याल से सारी इन्फॉर्मेशन हमने साझा कर ली है, हमने पता लगा ली है सारी इन्फॉर्मेशन इस notification के रिगार्डिंग। अब तो बाकी सारे फॉर्मेट दिए गए हैं, तो मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा इस notification के रिगार्डिंग पूरी जानकारी। अगर कोई भी डाउट रह जाता है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ लेना, मैं आपका डाउट क्लियर करने की कोशिश करूँ, पूरी करूँगा। और एक दो दिनों में मैं आपके लिए सिलेबस का वीडियो भी अवेलेबल करवा दूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।